नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम कर्क लगन के जातकों के लिए मार्च का महीना क्या कुछ लेकर के आएगा इसके विषय में चर्चा करेंगे। और ये वीडियो जो है वो लगन आधारित है, मतलब अगर आपका लगन या जो उदित राशि है आपकी अगर चार नंबर है तो आपका लगन जो है वो कर्क लगन है और उसके आधार पर ये फिर राशिफल आप देख सकते हैं। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट रहेगी कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे आप प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए मुड़ते हैं विषय की ओर। विषय है मार्च का महीना, कर्क लगन और राशिफल। तो सबसे पहले हम कर्क लगन के जातकों के लिए बुध ग्रह की बात करते हैं, क्योंकि बुध ग्रह की स्थिति इस महीने बहुत अच्छी होने वाली है, क्योंकि 6 मार्च को जो बुध है वो आपके अष्टम स्थान में गुरु, सूर्य और बुध का जो है वो मिलन होने वाला है और ये तीन ग्रह आपके अष्टम भाव में रहेंगे। और बुध जो आपका कर्क लगन की कुंडली होती है उसमें बारहवें भाव का स्वामी बनता है बुध और आपके थर्ड हाउस का पराक्रम भाव का। अब बुध, जब बुध जो आपका अष्टम भाव में सूर्य के साथ इसका मिलन होगा, सूर्य और बुध का जो है वो बुधादित्य योग भी बनता है और उनका संबंध बहुत मधुर माना जाता है और गुरु के साथ भी बुध की जो है वो समस्थिति है, तो वो अच्छे रिजल्ट वहाँ पे देगा। अब अष्टम भाव में सूर्य, बुध और गुरु की स्थिति की वजह से एक तो आपको जो है विदेशों से कोई अगर आपका संबंध है या विदेशों से कोई कार्य करते हैं तो वहाँ से धन प्राप्ति के अवसर बनते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस से जो बुध है वो आपके नवम स्थान में गया है, तो वहाँ से किसी तरह से कह सकते हैं कि आपके भाग्य की उन्नति बुध विदेशों से कराता हुआ नजर आएगा। विदेशों से कोई ना कोई लाभ आपको प्राप्त होते हुए नजर आ रहे हैं। <clears throat> आपके पराक्रम में वृद्धि करता हुआ नजर आ रहा है। अगर आपकी कोई इंटरेस्ट है, हॉबीज़ है, कम्युनिकेशन से रिलेटेड अगर आप कुछ कार्य करते हैं या आपका कोई कम्युनिकेशन अभी अब तक रुका हुआ था, किसी से कोई बात करनी है, किसी से कोई आपने प्रपोज़ करना है या किसी को कोई मैसेज भेजना है, तो उसके लिए बहुत उत्तम समय है। बुध आपका हर तरह से साथ देगा। कोई टेंडर लगाना है गवर्नमेंट में, कहीं आप कोई अप्लाई कर रहे हैं या इंटरव्यू के लिए कहीं जाना है, तो बुध आपकी यहाँ पर पूर्ण रूप से मदद करता हुआ नजर आएगा। तो बुध की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। उसके बाद जब बुध अपना कुंभ राशि को छोड़ करके मीन राशि में जाएंगे और वहाँ पर भाग्य स्थान में आपके सूर्य के साथ जब इनका मिलन होने वाला है, तो भाग्य स्थान में सूर्य के साथ होने पर आपके पारिवारिक सुख में वृद्धि करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि सूर्य जो है वो आपके सेकंड हाउस का लॉर्ड है और बुध और सूर्य के साथ होने पर आपके पारिवारिक सुखों में आपको <clears throat> वृद्धि करता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम थर्ड हाउस की बात करें तो क्योंकि थर्ड हाउस का स्वामी भी है बुध, तो यहाँ पर आपके जैसे मैंने कहा कि ट्रांसफ़र्स का, प्रमोशन का योग बन रहा है और उसके अलावा आपको छोटे भाई बहनों का सहयोग भी समय मिलता हुआ नजर आएगा।
व्यवसाय में लाभ के अवसर बुध आपको यहाँ दिलाता हुआ नजर आ रहा है। तो कर्क लगन वालों के लिए बुध की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मंगल की। तो मंगल जो है वर्तमान में जब ये गोचर इस महीने के जो गोचर हो रहा है उसमें शनि और शुक्र के साथ आपके सेवेंथ हाउस में मकर राशि में गोचर कर रहा है। और मंगल और शनि का जो है आपकी संबंध अच्छे नहीं है, लेकिन शुक्र के साथ इसकी समस्थिति बनी हुई है। तो यहाँ पर मंगल जो है वो अपनी नीच दृष्टि से जब लगन के भाव को देखेंगे, लगन को नीच दृष्टि से देख रहे हैं, तो थोड़ी बहुत दिक्कतें यहाँ पर जो है वो कर्क लगन वालों को देखने को मिल सकती हैं, जिसमें कि उनको क्रोध की साम क्रोध का सामना करना पड़ सकता है, मानसिक तनाव इस महीने उनको झेलना पड़ेगा, कोई ना कोई किसी न रूप में उत्तेजना उनके मन में बनी रहेगी और भय का माहौल मन में किसी न रूप में मंगल और शनि की युति की वजह से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो मंगल की स्थिति बिल्कुल भी उत्तम नहीं है, लेकिन मंगल सप्तम भाव में केंद्र स्थान में गया हुआ है और क्योंकि ये मंगल आपकी जन्म कुंडली में केंद्र स्थान दशम भाव का स्वामी है और पंचम भाव का स्वामी है, तो मंगल बहुत योगकारी प्लेनेट होता है कर्क लगन वालों के लिए और केंद्र स्थान में गया हुआ है, तो ये दोनों स्थानों के शुभत्व को बढ़ाने वाला है। पंचम भाव से संबंधित भी अच्छे रिजल्ट आपको यहाँ मिलने वाले हैं। दाम्पत्य सुख में यहाँ पे वृद्धि करता हुआ नजर आएगा और आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा मंगल। उसके अलावा मंगल आपके कार्य व्यवसाय में, जहाँ भी आप, चाहे आपका सरकारी क्षेत्र है, चाहे आप बिजनेस करते हैं, उसमें भी मंगल आपका किसी न किसी रूप में वृद्धि करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि मंगल जो है वो अपनी जो उच्च राशि है मकर राशि में इस समय संचार कर रहे हैं। तो मंगल की उच्च राशि में जाने पर मंगल से रिलेटेड जितने भी कारकत्व है उन सभी में वृद्धि होने वाली है। अभी तक जो आपका बिजनेस में कोई नुकसान था या सरकारी क्षेत्र में आपको आपके बॉस के द्वारा कोई रिकॉग्निशन नहीं मिल रही थी, तो वो अब सब आपको इस महीने मिलने वाली है कि मंगल आपके बहुत शुभ स्थिति में है। लेकिन जिनको मंगल की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, उसके साथ साथ क्योंकि लगन पर नीच दृष्टि पड़ रही है तो मानसिक उत्तेजना, क्रोध हो गया और तनाव की स्थिति भी दोनों तरह से आपको देखने को मिल सकती है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं देवगुरु बृहस्पति की। तो देवगुरु बृहस्पति क्योंकि भाग्येश होते हैं, आपके भाग्य स्थान के स्वामी होते हैं और इस समय जो है वो सूर्य बुध के साथ अष्टम स्थान में गोचर करेंगे। तो सूर्य बुध का साथ मिलने पर देवगुरु बृहस्पति को आपके भाग्य का साथ आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है और कहीं ना कहीं देवगुरु आपके मान और प्रतिष्ठा में भी वृद्धि करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन थोड़ा सा पारिवारिक कलह कलेश मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं और अष्टम भाव में गया हुआ गुरु है <clears throat> तो कहीं ना कहीं विघ्नों के साथ आपके कार्य जो है वो सफल होंगे। मतलब कि प्रत्येक कार्य या जो भी कार्य आप करते हैं उसमें कहीं ना कहीं आपको विघ्न का सामना करना पड़ सकता है और उसके बाद फिर आप उस सफलता आपको प्राप्त होती हुई नजर आएगी, जिनको गुरु की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा चल रही होगी।
बात कर लेते हैं हम सूर्य ग्रह की, जिनको सूर्य की दशा चल रही है, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा। तो सूर्य जो है वो आपके भाग्य में है, क्योंकि भाग्य स्थान में जब इसका गोचर होने वाला है आपका 16 मार्च को, तो आपके भाग्य में से आपकी आय में वृद्धि होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि ये आपके धन भाव का स्वामी है। तो भाग्य आपका साथ देता हुआ नजर आ रहा है, आय में वृद्धि होती हुई नजर आ रही है। धर्म कर्म पर आपका इस महीने खर्चा होने वाला है और पारिवारिक सुखों में भी वृद्धि यहाँ पे सूर्य दर्शाता हुआ नजर आ रहा है। परिवार में मधुर संबंध आपके बनते हुए नजर आएंगे। लेकिन मंगल की मैंने जैसे आपको पहले कहा कि नीच दृष्टि लगन पर पड़ रही है, तो उसकी वजह से गुप्त शत्रुओं की द्वारा आपको हानि हो सकती है, कोई चोट का भय है या मेंटल टेंशन है, इस तरह की चीज़ें भी आपको <clears throat> इस महीने देखने को मिल सकती है कर्क लगन वालों की। और बात करते हैं हम शनि ग्रह की, तो शनि स्वग्रही होके सप्तम भाव में विराजमान है, तो यहाँ पर ये आपके विवाह के अवसर जो है वो क्रिएट करता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर शुक्र की भी स्थिति उत्तम है, तो विवाह के बहुत ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं कर्क लगन वालों के लिए, जिन जो विवाह योग्य आयु है जिनकी। और पार्टनरशिप के लिए भी बहुत उत्तम समय है, बिजनेस है या कोई कार्य व्यवसाय है, उसमें भी शनि की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। और यहाँ ससुराल से आपको धन प्राप्ति हो सकती है और कोई गुप्त धन की प्राप्ति भी शनि आपको इस समय कराता हुआ नजर आएगा। <clears throat> बात कर लेते हैं शुक्र की, तो शुक्र आपका लाभ स्थान का स्वामी बनता है और आपके चतुर्थ स्थान का, सुख स्थान का स्वामी होता है। और शुक्र मित्र राशि में, शनि की राशि में, मकर राशि में संचार कर रहा है और केंद्र में होने की वजह से इसको, इसके शुभ शुभत्व में वृद्धि होगी, क्योंकि केंद्र स्थान शुभ स्थान माना जाता है और केंद्र का स्वामी केंद्र स्थान में ही जाता है, तो उसके शुभ शुभत्व में वृद्धि हो जाती है। और मंगल से इसके सम संबंध है, क्योंकि मंगल के साथ ये आपके सप्तम भाव में बैठा हुआ है, तो आपके सुखों में वृद्धि कर रहा है, लाभ आपको दिलाता हुआ नजर आएगा। अब सुखों में वृद्धि का मतलब है माता से आपको सुख प्राप्त होगा, भूमि मकान, एग्रीकल्चर है आपका, बाग बगीचों का कार्य है, कृषि का कार्य है, तो उन सभी चीज़ों से शुक्र आपको लाभ की स्थितियाँ दिलाता हुआ नजर आएगा। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं राहु की, तो राहु वर्ष के मही, इस महीने के आरंभ से ही आपके लाभ स्थान में बैठा हुआ है। काफ़ी समय से ये आपके लाभ स्थान एक इलेवेंथ हाउस में बैठा हुआ है राहु, तो लाभ स्थान में होने से इसका मिश्रित सा प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। राहु की वजह से आपके साहसिक कार्यों में वृद्धि होती हुई नजर आएगी। आप साहसिक कार्य करेंगे, एडवेंचर करना चाहते हैं, कोई काम जिसको करने से लोग डरते हैं, लेकिन आप जो है कर्क लगन वाले जिनको राहु की दशांतर दशा चल रही होगी, तो वो कार्य करने से बिल्कुल भी घबराएंगे नहीं, तो निर्भीक होकर वो कार्य करते हुए नजर आएंगे। और विदेशों से लाभ के अवसर भी ये राहु आपको यहाँ दिलाता हुआ नजर आ रहा है। अचानक धन की प्राप्ति, अचानक लाभ ये राहु दिलाएगा, तो उसके लिए चाहे लॉटरी है, स्पेकुलेशंस है, इस तरह की जो भी चीज़ें हैं वो उसमें आपको राहु लाभ दिलाता हुआ नजर आ रहा है। केतु की बात करें, केतु आपका मंगल की राशि में बैठा हुआ है, वृश्चिक राशि में पंचम भाव में। मंगल के साथ केतु के सम भाव रखता है, सम संबंध है, न मित्र का भाव है न शत्रुता का भाव है।
और मंगल कुजवत केतु होता है कि मंग, मंगल की तरह ही केतु अपना व्यवहार करता है। तो सप्तम स्थान जो आपका ये पंचम भाव में केतु बैठा हुआ है तो ये संतान कष्ट दिखला रहा है। संतान की तरफ से कोई कष्ट आपको मिल सकता है या संतान को कष्ट होता हुआ नजर आ रहा है कर्क लगन वालों को। और यहाँ पर आपकी भाभी जो है, आपके भाई की जो पत्नी है, उसको भी थोड़ा सा कष्ट ये दिखला रहा है। उसके अलावा जो आपकी लव लाइफ है, जो रोमांस है, उसमें आप थोड़ा सोच समझ के आगे बढ़ें, क्योंकि वहाँ कोई मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावनाएं बनती हुई नज़र आ रही है। और उसके अलावा जो हम देखें कि अगर आप स्पेकुलेशंस करते हैं तो स्पेकुलेशंस में भी जिनको केतु की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही तो बहुत सावधानी पूर्वक आगे बढ़ें, क्योंकि केतु जो है वो विच्छेदात्मक है, तो कई बार देखा गया है कि वो कई लॉसेस भी करवा देता है। तो उस तरह से आप आगे बढ़ते हैं तो फिर आपके लिए ये मार्च का महीना बहुत उत्तम रहने वाला है कर्क लगन वालों के लिए। तो ख़ास तौर पर हमने देखा बुध की स्थिति जब आपके भाग्य स्थान में जाएगी कर्क लगन वालों के लिए तो बहुत उत्तम समय है। मंगल की स्थिति बहुत उत्तम है, लेकिन लगन पर नीच दृष्टि की वजह से थोड़ा क्रोध, उत्तेजना हो गया और आपको तनाव की स्थितियां देखने को मिल सकती हैं। और आ, लेकिन उसके अलावा आपका अगर हम आ, आपके प्रोफेशन की बात करें, कार्य धंधे, कार्य व्यवसाय की बात करें तो मंगल की स्थिति बहुत उत्तम है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video, please subscribe the channel. Thanks for watching the video.